भाई आज भी ना with present technology if we want to make pyramids हम नहीं बना सकते Pyramids. और बहुत कम Pyramids लोग बाहर से देखते हैं, लोग अंदर नहीं जाते हैं Pyramids के, जो रास्ते हैं। मतलब अगर आप अंदर जाओ ना pyramids, you will not believe कि उन्होंने कैसे काट के वो बड़े बड़े चेम्बर्स बनाए हैं यार। अभी तो मेजर कर सकते हैं, नहीं तो पहले तो उनके पास नॉर्मल, मतलब आज से पाँच हज़ार साल पहले यार हम किस टेक्नोलॉजी की बात कर रहे हैं, यूरोप तो साला स्टोन एज में भी नहीं था।
डॉक्टर स्ट्रेंज मूवी देखी है आपने? डॉक्टर मार्वल की मूवी है।
यार भाई ना मेरे को ना, मैंने जो पहले मेरे को बहुत शिट लगी यार वो पिक्चर।
डॉक्टर स्ट्रेंज
यार मतलब तुम साला तिब्बत का दिखा रहे हो यार, नेपाल में बंदा आया है वहाँ पे साले तुमने गोरी, मतलब ठीक है तुमने हर कहीं तुमने हर कुछ हाईजैक कर लिया यार, जो बिल्कुल पेटेंटली हमारा है तुम उसको नहीं क्लेम कर सकते अपना।
हाँ। <laughs>
वहाँ पे तुमने गोरी टकली बंदी को बिठा रखा है वहाँ पे जो ज्ञान पेलने में लगी हुई है, हैं? अबे साले क्या हमें कोई मतलब यार क्या है ये?
हम्म। नमस्ते दोस्तों, इंडियन मिलिट्री और स्पेसिफिकली special forces के बहुत सारे वेटरन्स के साथ हमने Podcast एपिसोड बनाए हैं, पर ये वाला एपिसोड Major Sushant Singh के साथ बहुत ज़्यादा स्पेशल है। एसएफ की लाइफ, special forces की लाइफ आपके दिमाग को पूरी तरह से बदल देती है, आपके नज़रिए को पूरी तरह से बदल देती है। After retirement from SF, Major Sushant Singh ने क्या किया उस बदली हुई मेंटालिटी के साथ? Major Sushant Singh ने दुनिया भर ट्रैवल किया, दुनिया भर के एक्सपीरियंसेस गेन किए, कुछ मिस्टेक, कुछ ऑकल्ट एक्सपीरियंसेस भी गेन किए। ये एक्सपीरियंसेस क्या थे मैं आपको नहीं बताऊंगा, बस ये कहूंगा कि ये एपिसोड बहुत ज़्यादा मज़ेदार एपिसोड है, बहुत ज़्यादा एक्साइटिंग एपिसोड है। अगर आपको ट्रैवल की स्टोरीज, एडवेंचर की स्टोरीज और दुनिया भर के पर्सपेक्टिव्स जानने में मज़ा आता है तो प्लीज़ ये पूरा का पूरा एपिसोड सुनिए। TRS Hindi is back, Major Sushant Singh के साथ एक और सुपर हिट एपिसोड स्टार्ट होगा अब। Major Sushant Singh, the Ranveer show Hindi में आपका स्वागत है। आप स्माइल क्यों कर रहे हो? <laughs>
थैंक यू वेरी मच यार, मज़ा आ रहा है।
पिछली नहीं, पिछली बार एक सुपर हिट एपिसोड डिलीवर किया था तो आप लौट चुके हो।
ओ
आपकी बहुत ज़्यादा एडवेंचरस लाइफ रही है आर्मी के बाद, तो उन सारे adventures के बारे में भी थोड़ा जानना चाहूँगा।
हम्म ओके।
पहले ये पूछूंगा आपसे, क्योंकि आप एक Para SF के वेटरन हो, जब आपने पहली बार बेसिकली स्काई डाइविंग करी, I won't say sky diving, टर्मिनोलॉजी क्या होती है?
hmm हाँ यार बेसिक जंप्स होती है हमारी, पैराशूट जंप्स।
जंप्स।
हम्म
ओके, तो जब आपने पहली बार पैराशूट जंप करी अकेले, तो क्या सोच रहे थे, आपके दिमाग में क्या चल रहा था?
अच्छा मैं थोड़ा सा पहले से बताता हूँ।
ओके श्योर,
तो यार मैं ना बड़ा तगड़ा स्विमर हूँ, अब अगेन सेल्फ ग्लोरिफिकेशन, मतलब मैं अच्छी स्विमिंग करता हूँ।
ओके <laughs> ठीक है सर।
<laughs> तो मतलब मैं एक बार जंप मारता हूँ पूल में तो अस्सी नब्बे लेंथ लगाता हूँ, उसके बाद बाहर आता हूँ। तो यार स्विमिंग तो हम करते थे, एनडीए एनडीए में गए तो ठीक है, कोई टेस्ट वेस्ट की प्रॉब्लम नहीं थी। मैंने पर ना कभी टेन मीटर से जंप नहीं करी थी।
हम्म।
और टेन मीटर से जंप ना यार अपन मैं पहली बार चढ़ा तो मेरे को लगा यार मैं कहाँ मतलब कूदा ही नहीं गया यार मेरे से,
कितना होता है टेन मीटर्स? कितने फ्लोर्स होते हैं? सेकंड फ्लोर,
ज़्यादा ही हो गया यार सेकंड फ्लोर से।
थर्ड फ्लोर,
ये मतलब it is about three metres, three मतलब थर्ड फ्लोर या ऑलमोस्ट थर्ड फ्लोर।
okay. हम्म
और वहाँ ऊपर चढ़ जाओ तो यार वो स्विमिंग पूल इतना सा नज़र आता है सामने। तो यार I was a flunker always and और वहाँ पे ना साइकअप होना शुरू हो जाता है एनडी में, क्योंकि बहुतों की हालत ख़राब होती है, कई तो डेड सिंकर होते हैं, मतलब you will not believe in NDA many people jump who do not know how to swim. मतलब वो इतने जोश टाइप भी होते हैं कि यार कूद जाते हैं ऊपर से। तो मेरा हमेशा तमाशा होता था वहाँ पे, पूरी स्क्वाडन नीचे बैठी है and I am you know hesitating to jump. और मैं शुरू से ही I wanted to go into SF, तो मेरे को लगता था भाई ऐसे कैसे काम चलेगा यार, यहाँ दस मीटर से तो जंप नहीं हो रहा, हम हवाई जहाज़ से कैसे जाके जंप करेंगे। खैर एनीवेज, तो आईएमए में ना एक पैरा हाइक होती है, तो वो लेके जाते हैं, पूरा पैरा बेसिक कोर्स कराते हैं आईएमए से। जो टर्म ब्रेक होते हैं ना, तो एनडीआईएमए में कहीं ना कहीं आपको हाइक पे लेके जाते हैं। तो हम लोग तो छुट्टी जाया करते थे, साला वैसे ही रगड़ा खा रहे हैं, फ़ोन वोन भी नहीं होते थे, कुछ नहीं होता था, तो सब घर ही जाया करते थे। पर मैंने सोचा भाई ये तो आई हैव टू डिसाइड कि whether I can jump out of aircraft और नॉट. और बिल्कुल मतलब वो पहली बार था जब मैंने अपने वो फोबिया होता है, you can't help it, तो मैंने उसको करने के लिए ना मैंने बोला यार I have to go, I have to decide. तो हम चले गए पैरा जंप करने के लिए आगरा, और चलता रहा बेसिक ट्रेनिंग, बेसिक ट्रेनिंग ये और वो। फिर जब हवाई जहाज एंड पर्पसली ना आई सेट कि बिल्कुल सबसे पहले जंप करने के लिए, तो उसमें क्या होता है कि ए एन थर्टी टू जो फ्लाई कर रहा है तो उसमें ये आप ऐसे बैठे हुए और ये सामने से उसका वो होता है गेट जो ऐसे बंद है, तो जब वो खुलता है ना गेट, तो गेट ऐसे नीचे स्लाइड होता है ए एन थर्टी टू के, और आप यहाँ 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 किनारे में बैठे हो यहाँ, और आप बिल्कुल ये देख रहे हो ऐसे ऐसे ही बैठे हो, ये नीचे हवाई जहाज खत्म है यहाँ पे, और हम बैठे देख रहे हैं।
हम्म। <laughs>
और जब हमारी जंप कराने के लिए लेके गए ना, साले हरामी ना साथ में फ्री फॉलर्स को लेके गए, और वो लेके गए सीधे पंद्रह हज़ार फीट पे। और पंद्रह हज़ार फीट पे जब हवाई जहाज खुलता है ना भाई, तो आपको समझ में नहीं आता कि आप हो कहाँ पे। तो उसमें ऐसे प्लस करके वो बना रहता है, एक ऐसे दो पोल रहते हैं ऐसे, तो एक तरफ से ऐसे ऊपर करके खोलते हैं और वहाँ से जंप जंपर्स जंप करके जाते हैं। तो यार पहली एक तो पहली जंप थी वैसे ही फटी हुई थी, वो ले गए साले चौदह पंद्रह हज़ार मीटर पे, और जब वो खुला ना, और वो फ्री फॉलर्स यार कॉन्फिडेंट, उनके हज़ार डेढ़ हज़ार जंप हो रखे हैं, कोई साला ऐसे जा रहा है, कोई ऐसे जा रहा है, और हवाई जहाज is going in front at three hundred kilometres per hour और समथिंग, एंड स्लिप स्ट्रीम में बंदे जा रहे हैं, तो और जक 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 ऐसे दूर जाते हैं, और बिल्कुल ऐसे मस्ती में उल्ट।
हाँ।
हम सोच रहे हैं साले लाइक इसलिए हमारी और हमारी हालत ख़राब करने के लिए क्या दिखा रहे हैं साले, और वो कूल डूड्स घूम रहे हैं सारे के सारे।
मैंने अभी स्काई डाइविंग करी तो मेरे पीछे कोई था जो पूरा पैराशूट।
ओके हाँ वो तो टेंडम में है ना जंप, नहीं नहीं ये टेंडम बेसिक जो पैराशूट होता है इसमें कोई टेंडम में जंप नहीं होती, you have to just jump out.
हाँ, तो आपने टैंडम में जंप करी थी? नहीं, पर पहली बार
हाँ हमेशा you have to just jump out, it is not, you are not balancing ना।
अकेले?
ये वर्ल्ड वॉर टू के ज़माने के पैराशूट है कि एक्चुअली क्या होता है कि पैराशूट आपके पीछे है और पैराशूट ऐसे पैक करते हैं चारों तरफ से, अंदर पैराशूट है और चारों तरफ से कपड़ा बंधा हुआ है उसके ऊपर, और उसमें एक टाई लगी है ऊपर।
हाँ।
वो जो टाई है वो एक मेटल की रिंग से ऊपर एयरक्राफ्ट में ना एक लोहे का वायर चलता है, तो ये उससे अटैच रहती है लोहे के वायर से और ऊपर भी एक लोहे का हुक है। So when you jump this thing breaks, ठीक है, टाई कट गई और फिर पैराशूट अपने आप ओपन हो जाता है। So you don't have to do the manoeuvres, what you have to do is just वो बताते हैं कि पैर क्लोज करके जंप करना है। तो if you are maintaining your position parachute will open automatically और वो होगा, अपने आप डिप्लॉय हो जाएगा पैराशूट। तो ये बिल्कुल बेसिक फॉर्म ऑफ पैराशूट है जो
फिर भी पहली बार आप अकेले जाते हो।
हर कोई अकेले पहली बार हर कोई अकेले जंप करता है।
वाओ। ये मैं एक आम जनता को पर्सपेक्टिव देना चाहूँगा, जब मैंने स्काई डाइविंग करी अभी recently, it was one of the scariest experiences कि टैंडम में करी थी, पर फिर भी uh, आप बहुत डर जाते हो। uh, ये बस मैं यही कहना चाहूँगा, जब आप जंप कर रहे हो तो पूरी ऐसा हवा चलती है, कुछ सुनाई नहीं देता, आपको पता नहीं क्या हो रहा है।
हम्म या ओ मैन या कुछ नहीं पता।
अब बताइए सर।
हाँ तो फिर उसमें ऐसे होता है कि सारे लाइन से लगे सब एक दूसरे का इक्विपमेंट चेक करते हैं, सब चेक करते हैं कि ये रिंग ऊपर अटैच है कि नहीं, क्योंकि अगर वो अटैच ढंग से नहीं है तो वो खुलेगा ही नहीं पैराशूट, मतलब आप ऐसे कूद जाओगे नीचे।
हम्म।
<laughs> और सामने एक रिजर्व पैराशूट होता है कि इनकेस, क्योंकि कई बार मैल फंक्शन हो जाता है, you have to open the reserve.
Okay,
तो रिजर्व जो पैराशूट है सामने लगा रहता है, उसमें एक हैंडल रहता है साइड में, तो you just pull that handle and then parachute deploys. हम लोग साढ़े तीन सौ, हाँ पंद्रह सौ फीट से हमारी साढ़े तीन सौ मीटर से फीट जंप होती है, तो वहाँ वहाँ पर आए और फिर अपना नंबर तो भाई पहला था। और बस फिर मतलब it was, वो तो था डिसाइड, पर समहाउ ना वो जो जंप हुई मेरे को यार वहाँ से ज़्यादा डर नहीं लगा। जो जंप थी वो अमेजिंग जंप थी, और एक बार जब आप जंप करना शुरू कर दो तो इट्स अ ब्लडी एडिक्शन
क्यों?
यार। जो हाई मिलती है या जो जो फील होती है ना, it is out of this world for some moment, specially when the parachute is deployed. मतलब मेरे को तो वो चीज़ लगती बिल्कुल सन्नाटा, आपको हवा चल रही है और आप हवा में ऐसी झूल रहे हो अकेले कहीं। फिर मैंने ये रियलाइज़ किया, मतलब ये one of the one of those moments in life जब तुम कई चीज़ें रियलाइज़ करते हो ना कि एक वो सेनेका ने बहुत अच्छा डायलॉग बोला है कि it's not because things are difficult that we do not try, it's because we do not try that things are difficult. है ना। कई बार, और वो डर है, दस मीटर से मेरे को अभी भी डर है, पर अगर मैं उस डर से, क्योंकि ये अंदर के डर है यार, ये बाहर आप लड़ सकते हो, फियर ऑफ हाइट और ये सारी चीज़, और मेरे को फियर ऑफ हाइट नहीं है, मेरे को केवल दस मीटर से problem. But then it become a major benchmark कि मैं अपने आप को, अपने नेचुरल इंस्टिंक्ट्स को रोक के I took on a challenge and I did that and then I was absolutely not afraid. और वो सारी मतलब व्हेन यू ओवरकम अपने अंदर के डरों को जब आप जीतते हो तो वो एक बहुत एक मेजर सोर्स ऑफ स्ट्रेंथ होता है, और काफ़ी ज़्यादा वो आपको टेस्ट करता है माउंटेन्स, जब आप ऐसे एल्टीट्यूड पे जाते हो और आप काम करते हो तो।
कमर्शियल माउंटेनियरिंग और फौजी की माउंटेनियरिंग में फ़र्क क्या होता है?
यार देख, कमर्शियल माउंटेनियरिंग में ऐसा है कि यू हायर एन एजेंसी, ठीक है, जैसे So they do everything. जैसे एवरेस्ट है यार, you just have to pay forty lakh और forty four lakh whatever, you are not doing anything, you are not doing mountaineering. So ये जो आके भरते हैं ना कि यार, इससे रिलेटेड मैं एक चीज़ बताता हूँ जो पिछले Podcast में भी हमने थोड़ा सा टच किया था, द वाई ऑफ थिंग्स। यार हम क्यों किसी काम को करते हैं और हमको किस लिए, अगर हम माउंटेनियरिंग करने जा रहे हैं तो हमारा पहला है कि हम उस पहाड़ से प्यार करते हैं, मतलब वो जो चैलेंजेस पोज कर रहा है उसको हम ओवरकम करना चाहते हैं, तभी हमें वो सेंस ऑफ विक्ट्री होती है, सेंस ऑफ अचीवमेंट होता है, है ना। हम ग्लोरिफिकेशन के लिए नहीं जा रहे। मेरे को कई लोग मिलते हैं, एक मेरे, मेरे को मिली एक लड़की, उसने बहुत साल पहले, वो दोस्त की बेटी थी, बोला I want to climb Mount Everest. मैंने बोला क्यों, why do want to, I love mount. मैंने बोला यार ये दो अलग चीज़ें हैं, if you love mountains you go to mountains, बहुत ब्यूटीफुल हैं। Everest climbing nowadays is a joke, क्योंकि वहाँ पे पूरी खुम्बू है, आपका बहुत बड़ा चैलेंज है खुम्बू आइसफॉल को क्रॉस करना, पर वहाँ पे खुम्बू आइसफॉल डॉक्टर्स हैं जिन्होंने सारी रो फिक्स कर रखी है, जिन्होंने सारी लैडर्स लगा रखी हैं, पूरी रो फिक्स करने का ठेका उठता है। वो एक ऑस्ट्रेलियन बंदा है, इंग्लैंड वाला बंदा, पता नहीं, उसके पास ठेका है बहुत टाइम से, अभी शायद चेंज हो गया होगा। तो everyone contribute. So what are you doing? You are not doing any climbing, it's just ego gratification.
हम्म।
क्या आप ईगो ग्रेटिफिकेशन के लिए जा रहे हैं? आप सीख तो कुछ नहीं रहे, आपने चालीस लाख रुपए खर्च कर दिया। मतलब हमारी बेसिक थिंकिंग ही गड़बड़ है ना यार। हम उस ईगो के कारण चढ़ना चाह रहे हैं कि यार एवरेस्ट चढ़ना है, छः हज़ार का मीटर मीटर वाला पहाड़ चढ़ के दिखा दो यार, उसमें हालत ख़राब हो जाएगी। और ज़्यादा सात हज़ार का। द चैलेंजेस ऑफ माउंटेनियरिंग, पहाड़ चढ़ना या सेलिंग करना या आप कोई भी एक्टिविटी कर रहे हो, you are attracted to it first of all कि वो जो माहौल आप प्रोवाइड करते हो, क्योंकि पहाड़ों में बहुत, एवरेस्ट बेस कैंप तो सिटी है यार, डिस्को भी चल रहा है वहाँ पे, चौबीस घंटे लाइट है, इंटरनेट है। And when we can not do extraordinary things, now I realise एक और नया ट्रेंड आ गया कि हम एक्स्ट्राऑर्डिनरी को नीचे ले आए। अभी मैंने अखबार में कोई पढ़ा कि कोई महाराष्ट्र की लड़की बारह साल की कॉन्कर्स एवरेस्ट बेस कैंप। यार कॉन्कर्स एवरेस्ट बेस मतलब क्या है? साला रास्ता बना हुआ है वहाँ तक, उसमें से लुकला तक तुम फ्लाई करके जा रहे हो, जो आधा रास्ता कर लिया, पूरे रास्ते पे लॉजेज, खाना पीने का सामान, हर जगह रुकने का है, एवरेस्ट बेस कैंप होटल बना हुआ है। तो तुम अगर सोचो कि तुमने बिना कुछ एक्स्ट्राऑर्डिनरी करे एक्स्ट्राऑर्डिनरी कर लिया है, तो तुम you are just bringing yourself down.
आज के ज़माने में सबसे मुश्किल माउंटेन कौन सा है आपके अकॉर्डिंग?
जैसे एवरेस्ट का ईस्ट फेस, ईस्ट रिज आज तक नहीं चढ़ी गई है because it is so difficult. Difficult शब्द का ऐसे ही होता है कि जैसे अब ये पहाड़ आप चढ़ रहे हो तो ये रिज आ रही है और एक पहाड़ का फेस है जो वर्टिकल है, तो if you are climbing from the ridge it is very easy because it is gradual, but if you are climbing the face वो बहुत मुश्किल है because it is almost eighty degree की क्लाइंब है वो, ठीक है।
हम्म। hmm.
फिर आपके पास कहीं कैंप करने की जगह नहीं है, कुछ करने की जगह नहीं है, तो आपको रॉक में कुछ पिटॉन गाड़ के वो जो हैंगिंग कैंप्स होते हैं वो करने हैं, and it requires lot of strength. तो इवन एक छः हज़ार मीटर में कई सारी ऐसी पीक्स हैं जो फेसेस हैं जो आप नहीं चढ़ सकते। सेवन थाउजेंड में degree of difficulty increases even more. तो कई ऐसे पहाड़ हैं छः हज़ार जो अच्छे अच्छे लोग एवरेस्ट चढ़े हुए हैं वो ऐसे फेस नहीं क्लाइंब कर सकते।
एवरेस्ट, एवरेस्ट तो और वैसे अभी ईजी हो गया क्योंकि इतना कमर्शियलाइज हो गया Everest, otherwise Everest is a very difficult peak to climb, क्योंकि खुम्बू आइसफॉल क्रॉस करने में आधे बंदे निपट जाते थे।
हम्म।
बाकी के टू, कंचनजंगा, कंचनजंगा का आखिरी जो वो दस बारह घंटे का है from last camp to the summit, क्योंकि यार उसके बीच में कहीं कैंप करने की जगह नहीं है। अन्नपूर्णा, जिसका नाम कईयों ने नहीं सुना होगा because it is one of the lowest fourteen thousand, सबसे ज़्यादा बंदे अन्नपूर्णा में मरते हैं, उसका death ratio one is to three है।
मौ, मौत किस वजह से होती है वहाँ?
रॉकफॉल, बेसिकली रॉकफॉल या ग्लेशियर स्लिप हो गए या कुछ ऐसी चीज़ जो कुछ भी है, पर ट्रेचरस टेरेन और वो सारी चीज़ें। और ज़्यादातर डेथ नीचे उतरते हुए होती है, चढ़ते हुए डेथ नहीं होती है।
माउंटेन सिकनेस की वजह से?
यू आर शैक्ड आउट, बहुत ज़्यादा टायर्ड हो, when you are tired you make mistakes. जब आप नीचे उतरे हो तो फिसल जल्दी जाते हो, फिसलते भी जल्दी हो, दूसरा आपका दिमाग नहीं काम कर रहा है, you are so dead tired.
बहुत ऑल्टरनेटिव सवाल है।
हाँ
नेक्स्ट, आप भूतों में बिलीव करते हो?
यार ये ना मेरे से कई लोगों ने क्वेश्चन पूछा क्योंकि मैं बहुत सन्नाटों में ज़िंदगी बिताई है, बहुत अकेला रहा हूँ मैं पहाड़ों में।
मतलब
मैंने बीच में एक लाइटिंग हिमालयस करके प्रोजेक्ट शुरू किया था, तो मैंने कैंपर वैन बनाई, मैं अकेले पहाड़ों में रहता था। In two years I drove about sixty thousand kilometres.
कुछ कुछ फील हुआ है कभी आपको?
नहीं यार, कभी नहीं, कुछ नहीं, मतलब अभी नहीं, कभी नहीं।
बिल्कुल नहीं। वाइब फील हुई है? अजीब वाइब।
तो अभी भी मेरे से किसी ने पूछा था, जैसे मैं सहारा डेजर्ट में कैंप करता हूँ, वहाँ पे तो यार सैकड़ों किलोमीटर तक कोई नहीं रह रहा। तो किसी ने पूछा कि कोई भूत वूत का एक्सपीरियंस है, कोई भूत आया आपके पास? मैं शायद आया होगा यार, मैं सो चुका था।
<laughs> ओके, Aliens में बिलीव करते हो?
हंड्रेड परसेंट यार, मतलब
क्यों बिलीव करते हो?
फर्स्ट ऑफ ऑल एक बहुत ही वो बेसिक सा प्रेमाइस है कि we are not the only planet which can be inhabited, बहुत सारे और प्लैनेट्स होंगे जो होगा। दूसरा जो Pyramids है ना, और वो जो बाकी सारी चीज़ें, मतलब लोगों ने बहुत सारी थ्योरीज दी हैं कि यार फारोज ने ऐसे बना दिया वैसे बना दिया। भाई आज भी ना with present technology if we want to make pyramids, हम नहीं बना सकते हैं Pyramids. और बहुत कम Pyramids लोग बाहर से देखते हैं, लोग अंदर नहीं जाते हैं Pyramids के जो रास्ते हैं। मतलब अगर आप अंदर जाओ ना pyramids, you will not believe कि उन्होंने कैसे काट के वो बड़े बड़े चेम्बर्स बनाए हैं यार।
आप गए हो अंदर?
हाँ
ओके, कैसा रहा आपका एक्सपीरियंस?
यार, इट वाज अनबिलीवेबल। मतलब एक्चुअली मैंने भी रिसर्च विसर्च करके गया था, मेरे को पता था, पर मेरे को नहीं पता था कि जो उसके अंदर के चेम्बर्स हैं, जो उसके अंदर के रास्ते हैं, वो इत, मतलब इस लेवल का फिटनेस, इस लेवल का परफेक्शन, ग्रेनाइट का बना हुआ है यार वो अंदर पूरा। और उसकी तुम अगर कटिंग देखोगे, वो जो पैसेज बने हुए हैं उसकी डिग्रियां परफेक्ट हैं, थर्टी डिग्रीज पे या जो कहीं पे भी जा रहे हैं, जो उसके अंदर जो मेन चेम्बर है, जो जो मेन पिरामिड ऑफ गीज़ा है, उसका जो जो मेन चेम्बर है ना, इट इज़ एग्जैक्टली जो उसकी टिप है उसके ठीक नीचे है, एग्जैक्टली नीचे है। अभी तो मेजर कर सकते हैं, नहीं तो पहले तो उनके पास नॉर्मल, मतलब आज से पाँच हज़ार साल पहले यार हम किस टेक्नोलॉजी की बात कर रहे हैं, यूरोप तो साला स्टोन एज में भी नहीं था, घास फूस पहन के घूम रहे होंगे, ऐसे घूम रहे होंगे तब तो वहाँ पे तो कुछ नहीं था। कहीं पे भी वर्ल्ड हो, मतलब इंडिया में भी सिविलाइजेशन काफ़ी एडवांस था। इंडिया का जो कैलाश टेम्पल है, अगेन बहुत माइंड बॉगलिंग है।
पर Pyramids इज़ समथिंग एल्स यार।
जब आप पिरामिड के अंदर गए थे आपको क्या वाइब फील हुई उस रूम में?
यार एक्चुअली ना ये थोड़ा टूरिस्ट टूरिस्ट जो जाए उनके लिए भी गीज़ा के पिरामिड में अंदर जाने का कुछ वो नहीं है, एक तो 400 पाउंड की फ़ीस लेते हैं, मतलब कुछ चार पाँच हज़ार रुपये, हाँ, और बहुत भीड़ रहती है क्योंकि बहुत, एक रेड पिरामिड है थोड़ा सा दूर सक्कारा, थोड़े सी दूर एक जगह है दश दशौर करके, वहाँ पे रेड पिरामिड और बेंट पिरामिड है, तो वहाँ पे जाना है यार। वहाँ का जो, और वो जो रेड पिरामिड का जो अंदर जो पैसेज है ना, it is even more magnificent than जो गीज़ा का जो पिरामिड है।
गीज़ा। वहाँ शूटिंग अलाउड होती है?
हाँ, कौन सी मतलब, हाँ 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 हाँ, इट्स अलाउड, इट्स अलाउड.
हाँ, कैमरा। हाँ, हम जाके व्लॉग बनाएंगे वहाँ <laughs> आपके साथ शायद।
हाँ यू मस्ट यार, यू मस्ट. मैं तो बहुत सारा रिकॉर्डिंग करके लाया हूँ वहाँ से सारी चीज़ें, पर बहुत अमेजिंग है यार वो, you have to see. And then क्योंकि कोरेबरेट करना बहुत ज़रूरी है ना कि उस समय क्या टेक्नोलॉजिकल एडवांसमेंट इतना था, वो तो नहीं था ना, वो तो एक फैक्ट है। और ये जो ओबेलिस्क जो उन्होंने बनाया, जो कार्नाक का टेम्पल है, उफ, इजिप्ट इज दैट वे, मतलब जो फारोस का जो सिविलाइजेशन था वो इट वाज ऑन अ कुछ और ही लेवल पे था। जो फ्रांस में ओबेलिस्क है वो वहाँ से उठा के ले गए, और जो मोहम्मद अली राजा था, ओबेलिस्क देखे ना, बड़ा सा वो जो बनाते हैं वो जो स्ट्रक्चर है फ्रांस में, शैम्स डेलिसिस पे बहुत बड़ा बना हुआ है, और यूएस में भी वो बना हुआ है बीच में, वो उठा के, और जब उसको तुम देखो ज़मीन पे पड़ा हुआ एक टूटा हुआ है, मतलब इट इज़ मैसिव, मैसिव.
हम्म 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 हम्म
और वो किसके बदले में दिया था? फ्रांस वालों का, फ्रांस का जो बंदा था, जो राजा था, उसने ना मोहम्मद अली जो तब वहाँ का जो राजा था, उसको एक स्टैंडिंग वॉल क्लॉक दी थी, उसके बदले में वो ओबेलिस्क उठा के ले गए।
हम्म। <laughs> वाओ। और और क्या क्रेजी चीज़ें देखी आपने जिसकी वजह से आपका ये एलियन का बिलीफ ज़्यादा स्ट्रांग हो, हो गया?
मतलब मेरा काफ़ी साइंटिफिक अप्रोच है इसको लेके, तो इसीलिए मेरे को लगता है कि there there has to be some other civilization, उसमें कोई शक की बात ही नहीं है। It is a matter of time या जो कुछ भी है कि हमको वो मिलेगा। मतलब ऐसे मेरे कुछ एक्सपीरियंस हुए, ऐसा मेरे को कुछ लगा नहीं है।
बट जब आप सहारा डेजर्ट में होते हो रात को, आई एम अज्यूमिंग टेंट में आप होते हो, तो आपको कुछ अजीब ऐसे दिखा है स्काई में, यूएफओ टाइप?
हम्म, हाँ, हम्म,
कभी यूएफओ की साइटिंग हुई है आपको? नहीं?
नहीं
हिमालय में नहीं?
यार, मेरे को लगा था कि वो एक तो वहाँ का आसमान लेह वगैरह के आगे का ना बहुत ज़बरदस्त क्लियर होता है रात को, नाइट स्काई। तो मैंने देखा यार एक तारा इतनी तेज़ी से कैसे जा रहा है, बहुत ही ऐसे it was just crossing the sky. मुझे बाद में पता चला कि साली सैटेलाइट थी। तो वहाँ पे सैटेलाइट्स दिखती हैं वहाँ पे, अगर आप ऐसे देखते रहोगे तो you will see so many satellites, क्योंकि वो लाइट इतने रिफ्लेक्ट होते हैं कि आपको ईजिली दिख जाती है।
um, हमारे Podcast पे एक गेस्ट आए थे, devang thapliyal, क्या आपने वो एपिसोड देखा है कभी?
हाँ शायद देखा है, देखा है।
वो हिमालयन एक्सप्लोरर है, उन्होंने बहुत अनएक्सप्लोर्ड रीजन्स में बेसिकली हाइकिंग करी है, तो उन्होंने स्ट्रक्चर्स देखे हैं कुछ, अ, आपको कभी दिखे हैं ऐसे कुछ मैन मेड स्ट्रक्चर्स, पर बहुत दूर, शहरों से दूर दिखे हैं आपको?
<coughs> हम्म। हाँ हाँ यार। हम्म। पर वो अबैंडन्ड थे।
मतलब कुछ विलेज जैसे।
हिमालयनों में ये एक अलग गुरुकुल चल रहे हैं, जो बहुत पहुँचे हुए लोग हैं ना, जिनकी एजुकेशन चल रही है, जिन्होंने सब कुछ त्यागने की वो कर ली है, तो वहाँ पे ऐसे दस बारह टाइप लोगों के रहने का वो बना रहता है और वहाँ पे लोग रहते हैं बिल्कुल आइसोलेटेड सी जगह में, और जहाँ चल रहा है मतलब अभी वो जो परंपराएं हैं ना हमारी पुरानी, वो जो गुरु शिष्य टाइप और जिन्होंने सब छोड़ के जो किया है वो अभी भी हैं।
डॉक्टर स्ट्रेंज मूवी देखी है आपने? डॉक्टर मार्वल की मूवी है रिसेंट, मतलब वही है, एक, एक गुरुकुल है दूर जहाँ थोड़े हायर रेड।
डॉक्टर स्ट्रेंज यार भाई ना मेरे को ना, मैंने जो पहले मेरे को बहुत शिट लगी यार वो पिक्चर यार, मतलब तुम साला तिब्बत का दिखा रहे हो यार, नेपाल में बंदा आया है वहाँ पे साले तुमने गोरी, मतलब ठीक है तुमने हर कहीं तुमने हर कुछ हाईजैक कर लिया यार, जो बिल्कुल पेटेंटली हमारा है तुम उसको नहीं क्लेम कर सकते अपना।
हम्म, डॉक्टर स्ट्रेंज, हाँ। <laughs>
वहाँ पे तुमने गोरी टकली बंदी को बिठा रखा है वहाँ पे जो ज्ञान पेलने में लगी हुई है, हैं? अबे साले क्या हमें कोई मतलब यार क्या है ये, उसको भी तुम हाईजैक कर लो, उसको भी तुम दिखाओ कि तुम्ही ने सब कुछ किया है, दिखाते मतलब उनका ग्लैमर है यार, उनका प्रोपेगेंडा है, वो साले सब कुछ हाईजैक कर लेंगे, सब कुछ दिखा लेंगे।
हम्म, हम्म,
पर मेरे को वो चीज़ बहुत मतलब हमारे लोगों ने वो ज़िंदगी जी है। मतलब मैंने अभी ना एक बुक पढ़ी है वाइट क्लाउड्स करके, एक अन, गोविंद अनारत करके है, मैं way of the white clouds, you must read that book.
Okay.
एक तिब्बत, एक इटालियन बंदा है जो one of the few guys जो चाइना ऑक्यूपाई, जब तिब्बत के चाइनीज ऑक्यूपेशन से पहले वहाँ पे गया था, तो वो तिब्बतन मंक, मंक बन गया था और वो पहले श्रीलंका में था and then somehow he went to Tibet किसी उसके लिए, और फिर वो बिल्कुल ही उसका, क्योंकि जो महायान जो श्रीलंका का बहुत सीरियस है और जो तिब्बत का जो बुद्धिज्म है वो बहुत ज़्यादा अलग है और उसमें बहुत ज़्यादा ऑकल्ट और मिस्टिसिज्म है।
हम्म,
तो you have to read that book यार, उस मतलब किस तरीके की बातें, किस तरीके के लोग, और ये जो ऑकल्ट पावर्स हैं जो वाकई में हैं, जो पुनर्जन्म है, उसने तो कितने सारे इवन योगी कथा में तो बहुत सारे पुनर्जन्म के इंस्टांसेस हैं। और ये जो मेटावर्स की बात कर रहे हैं, जो कुछ बातें कर रहे हैं, वो तो हमारी फिलोसफी में कब से है यार। मतलब लोगों ने माया और मतलब जो अल्टरनेट डायमेंशन है कि एग्जिस्टेंस कुछ और है, कि कुछ और भी वर्ल्ड्स हैं।
माया,
तो एक कार्लोस रिवेलो की बहुत अच्छी किताब है टाइम के ऊपर, क्योंकि टाइम का जो कॉन्सेप्ट है बहुत वियर्ड है कि टाइम वाकई में यहाँ धीरे चल रहा है और ऊपर तेज चल रहा है, कहीं पे टाइम कुछ और है, कहीं पे टाइम कुछ और है, अभी तक हम समझ नहीं पाए। और उसने एक बहुत बड़े संत होते थे, बुद्धिस्ट मंक होता था नागार्जुन, उसको कोट किया है, उसके इतना उसने किसी राजा को I for I am forgetting the quote किया था, वो, वो आज के टाइम से बिल्कुल मैच करता है। But that was the end of it, no one tried to you know, west का बहुत कंफर्टेबल है कि जहाँ जितना ज़रूरी है उतना लो और उसके बाद आप ख़त्म कर लो।
जैसे हमने डॉक्टर स्ट्रेंज की बातें करी जहाँ एक स्कूल दिखाया गया, आप ये मानते हो कि ऐसे स्कूल्स होते हैं?
हम्म। हंड्रेड परसेंट यार, मतलब तिब्बत में तो थे ही ऐसे स्कूल्स, जितनी भी लामासरीज थी उनकी, जितनी मोनेस्ट्रीज थी, वो सारे ही स्कूल थे।
आप कभी गए हो तिब्बत?
यार वो एक रिग्रेट है, मैं तिब्बत जा नहीं पाया, मेरे को मौका मिला था पर मैं गया नहीं।
आप चाइना गए हो?
चाइना में रहा हूँ मैं एक साल।
क्यों रहे हो?
चाइना यार मैं मार्शल आर्ट सीखने गया था, तो मैंने एक साल वहाँ पे विंगचन और बाजी सीखा है और ताइची।
ओके ओके वाह ओके।
हम्म हम्म
मैंने बहुत ताइची की एक सेशन करी है जो बहुत ज़्यादा इम्पैक्टफुल थी मेरे लिए।
हम्म।
ताइची समझा दो क्या होता है।
यार ताइची ना कुछ लोग सोचते हैं कि ये बुढ़ों के लिए है कि यार आराम से करने के लिए, but tai chi is the most difficult form of martial arts ever. It is the most difficult form. और उसको उन्होंने और स्लो इसलिए कर दिया था क्योंकि जब अंग्रेज आए तो उन्होंने सब जैसे वो नॉर्मल कल्चर को ख़त्म करने की कोशिश करते हैं ना, तो उन्होंने कोशिश करी तो उन्होंने कुछ इस तरीके से और उसको थोड़ा सा मॉडिफाई कर दिया कि ऐसा लगे कि बुड्ढों के लिए। ताइची का ना, हर ताइची का जनरली पहला मोशन ऐसा होता है कि आप ऐसे करके हाथ को ऐसे नीचे लेकर आते हो और जब आप हाथ नीचे ला रहे हो तो उसके साथ आपके नीज बेंड हो जाते हैं, और जब तक वो आपका फॉर्म खत्म नहीं हो रहा है ताइची का तब तक आपके नीज बेंड रहते हैं, नीज कभी स्ट्रेट नहीं होते। तो उसके लिए you have you need to immense strength in your calves and thighs. और उसका रीज़न ये है कि when you have to attack, when you have to वो करना है तो आप खड़े होकर आप रिएक्ट नहीं कर सकते। आप अगर आपको जंप मारना है, अगर आपको वो करना है तो आपके नीज थोड़े बेंड होने चाहिए, then only you can take a jump.
रे, Readiness होना चाहिए।
या रेडीनेस का जो स्टांस है वो बेंड नीज है, कभी स्ट्रेट नीज नहीं है। It's unlike boxing.
हम्म।
तो वो ताइची की कहानी है। और ताइची के साथ ये है कि यार मतलब it is kind of meditation, but tai chi just slows you down and it gives you immense amount of strength. क्योंकि जब आप कोई मोशन ऐसे धीरे कर रहे हो और फिर उसको जब जो ऐसे कई मोशन ऐसे धीरे करके पंच, तो ये बहुत ज़्यादा पावर डेवलप कर रहे हो अपने आर्म्स में और अपने अंदर, बहुत ज़्यादा आप कॉन्सेंट्रेशन डेवलप कर रहे हो, बहुत ज़्यादा प्रिसीशन डेवलप कर रहे हो आप। और लड़ाई में जनरली वो सक्सेस होता है कि आ, कि किसका दिमाग कितना शांत है। आपको ऐसा लगता है जो असली फाइटर होते हैं ना वो बहुत काम होते हैं। One should not take examples from MMA क्योंकि वायलेंट है। वो कौन है यार वो आयरिश बंदा जो साला दारू पी के गदर करता रहता है?
कॉनर मैकग्रेगर कॉनर मैकग्रेगर।
हाँ हाँ, कॉनर मैकग्रेगर वाला टाइप वाली कहानी नहीं, मतलब खबीब बहुत शांत है।
हम्म आप फॉलो करते हो यूएफसी?
मैं करता था, खबीब के जाने के बाद नहीं करता।
<laughs> खबीब की वजह से फॉलो करते थे।
हाँ यार, मेरे को शुरू से बहुत ज़्यादा इंटरेस्ट था इन चीज़ों में। यार बचपन में ना एक प्रोग्राम आता था हिमगिरी के वीर। हम बहुत छोटे थे, हम ही बहुत छोटे थे तब ना वो टीवी के एंटीना हुआ करते थे, वो घुमा रहे हैं टीवी, वो कहीं आ गया, वो नीचे बिंदियाँ आ रही हैं, बिंदियों में हिलती फिरती कोई फिगर आ गई, तभी अबे रुक जाओ रुक जाओ ऐसे करके ना कभी ये गलती से प्रोग्राम आ गया हिमगिरी का वीर। तो केवल एक ही एपिसोड देखा क्योंकि दोबारा कभी टीवी ट्यून ही नहीं हुआ। और उस एपिसोड में वो बंदा बिल्कुल बंदा, वो चोटी रखते हैं बड़ी बड़ी, वो मंक्स, वो आराम से घूम रहा है, मार्शल आर्ट एक्सपर्ट है, एक पोटली टांग रखी, केवल ज़िंदगी में और कुछ नहीं है। रास्ते में चल रहा है, कोई बंदी मिल गई, बंदी को उससे बहुत प्यार हो गया, पर उसने बंदी को छोड़ा, फिर वो आगे चला, गुंडे लुटेरे आए, मार पिटाई करी, फिर जंगल में अकेला सो रहा है। तो मेरे को यार तब से बड़ा फैसिनेशन हो गया था यार, व्हाट अ ब्लडी लाइफ यार, है।
क्योंकि आपको उसमें आपका फ्यूचर दिख रहा था।
या शायद पास्ट ऐसा था,
वाह।
है ना, फ्यूचर तो हमें बहुत बाद में दिखता है।
हम्म।
हमारी सारी इंक्लिनेशन का मेरे को लगता है कनेक्शन है यार।
हंड्रेड एंड टेन परसेंट
हम ऐसे नहीं क्योंकि किसी और को उसने नहीं हिलाया, मेरे को क्यों हिला दिया यार। या मैंने क्लासिकल म्यूजिक सुना जब पहली बार मेरी आंखों में आंसू आ गए, जबकि मैंने कभी सुना नहीं था।
है ना। कुछ तो अभी भी मैं कुछ चीज़ें सुनता हूँ या कुछ मेरे को सूफीज़म और जो हमारे पहाड़ हैं हुंजा चित्राल, मेरे को तो अभी बहुत रोमांटिक लगते हैं। मेरी आंखों में आंसू ऐसे बैठे बैठे आ सकते हैं जब मैं ज़्यादा सोचूं या कुछ करूँ तो, कुछ ज़्यादा नहीं, या कुछ कोई म्यूज़िक की स्ट्रिंग जो आपको छू के चली गई और आपकी आंखों में पानी आ गया और आपको समझ में नहीं आ रहा हुआ क्या, क्या कारण था, है ना। बहुत सारी ऐसी चीज़ें होती हैं। तो वो चीज़ मेरे मतलब हमेशा से वो लॉन्गिंग थी यार, एक इंडिपेंडेंट ज़िंदगी की या कुछ इस तरीके की बेबाक ज़िंदगी की ना यार, जहाँ हम केवल अपने पैशन फॉलो कर रहे हैं, जहाँ हम ज़िंदगी की चीज़ों से दूर, मार्शल आर्ट प्रैक्टिस ये और वो, वो मेरी हमेशा से तमन्ना थी और एक फैंटेसी थी जो मैंने कभी नहीं सोची थी पूरी होगी। पर
हम्म चाइना में और क्या किया ताइची के अलावा?
तो यार कई सारे फॉर्म ऑफ मार्शल आर्ट होते हैं। अब यार हम गए वहाँ पे, हमको शाओलिन में डाल दिया, तो हर मार्शल आर्ट बहुत अलग है फिलोसॉफी में और प्रैक्टिस में। अब वो क्योंकि ये फेमस हो गया है कुंगफू, कुंगफू, और kung fu actually is not word for martial art, ये तो Chinese word for martial art is wushu. Kung fu in Chinese language means कि जिस भी चीज़ में वक्त लगता है उसको कुंगफू बोलते हैं। जैसे आप पढ़ाई कर रहे हो तो पूछते हैं मेडिकल की पढ़ाई, how is your kung fu, ठीक है। आप कुछ और काम पेंटिंग कर रहे हो उसमें बहुत टाइम लगता है, how is your kung fu, पर वो बड़ा ग्लैमरस लगा वेस्टर्नर्स को, यार कुंगफू नाम अच्छा है तो उसने कुंगफू कर दिया। कुंगफू का मार्शल आर्ट से कोई लेना देना नहीं है, खैर एनीवेज जो कुछ भी है। तो हमको वहाँ शाओलिन में डाल दिया मेरे को, क्योंकि उसके तीन चार इंस्ट्रक्टर थे। यार शाओलिन ना बहुत अब over a period time flowery हो गया है बहुत ज़्यादा, उसके जो फॉर्म्स है ना वो बजाय रियल इम्पैक्ट के वो अच्छा दिखाने के लिए भी बहुत मेहनत उसमें वो ऐड कर दिए, और उसमें बहुत एक्रोबैटिक्स चाहिए, back flip, front flip, roll, ये यार अपनी बॉडी बहुत स्टिफ है यार, भयंकर स्टिफ है, अपन वो सब कुछ नहीं कर सकते। And by the time I went there I was thirty six, around thirty six वगैरह था, तो और मेरे ये मैं नहीं कर तो
वहाँ भी मिस्टिकल एलिमेंट्स होते हैं?
यार वो बहुत प्रोफेशनल हो रखा है, वहाँ कोई मिस्टिकल एलिमेंट नहीं है।
Okay.
हालांकि वहाँ पे चीगोंग की क्लास होती है जो मैं बहुत सीरियसली करता था।
क्या क्या है चिक?
चीगोंग जो जो चाइनीज़ मेडिटेशन टेक्निक है उसको चीगोंग बोलते हैं। तो चाइनीज़ का ये आइडिया है कि हमारी सारी ची जो इंटरनल एनर्जी वो लोअर एब्डोमेन में है, and if we can cultivate that तो हम उसको किसी भी बॉडी पार्ट में ले जा सकते हैं। तो इसीलिए जो hindi ये चाइनीज़ पिक्चर में देखा ना, बंदे ने लात मारी, बंदा उड़ता हुआ गया सामने दीवार पे जाके लगा, भाई वो वाकई में ऐसा होता है। सुकड़ा सा बंदा देखेगा पतला सा, उसमें हमारे जो शिफू थे वो यार हमको ऐसे उंगली मारते थे और हम दम करके पीछे जाते थे और उसमें इतनी पावर होती थी। So the whole idea is कि आप उस ची को कैसे अपनी बॉडी में अलग अलग जगह ले जाके इतना कॉन्सेंट्रेट कर रहे हो, देन द जब वो मेंटल जो जो इंटरनल एनर्जी और जो physical energy when it combines then तब वो एक्सप्लोसिव पावर बन सकती है। फिजिकल एनर्जी का एक एंड है कि आप कितनी तेज पंच मार सकते हो,
हम्म
पर वो चीज़ का बहुत वो। और दूसरा इट इज़ अनलाइक बॉक्सिंग जिसमें केवल अग्रेशन अग्रेशन है, और आप देखोगे कि यार बहुत सारे बॉक्सर्स की बहुत स्क्रूड अप लाइफ है, एमएमए वालों की बहुत स्क्रूड अप लाइफ है, मतलब केवल गुस्सा, पैशन, अग्रेशन यही है।
इसकी बेसिक फिलोसफी शांति की है भाई। ये इट इज़, ये कभी ऑफेंस के लिए नहीं है, केवल डिफेंस के लिए, और बहुत ज़रूरी पड़ने पर है। पर उन्होंने इस चीज़ को इतनी अच्छी तरह क्लब किया है, और शायद बहुतों को, बहुत लोग, कम लोगों को पता होगा कि शाओलिन बोधि धर्म का शुरू, एक इंडियन मंक का शुरू किया हुआ है, जो मोनेस्ट्री है शाओलिन, बोधि धर्म ने बनाई थी।
हम्म हम्म।
तो इसीलिए वो इंडियंस की बहुत ज़्यादा इज्जत करते हैं, बहुत रेस्पेक्ट है। लोग लगता है कि यार इंडिया चाइना ये तो पॉलिटिकल ऐसा हो रखा है, नहीं तो यार चाइनीज़ के दिल में हिंदुस्तानियों के लिए बहुत ज़्यादा इज्जत है।
या आप आम, वहाँ की आम जनता के बारे में बात कर रहे हो।
हाँ, मतलब they really look up to us यार।
ओके।
और उनकी पुरानी कॉमिक्स देखो, जो कुछ देखो, राजा रानी का वो पूरा उन्होंने इंडियन उसके हिसाब से ड्रेस किया होगा बुद्धिज्म के कारण, क्योंकि सारे मंक्स यहाँ से गए थे। तो जैसे अभी हम हार्वर्ड वार्वर्ड सोचते हैं ना सब, जब फाहायान और ह्वेनसांग इंडिया आए थे यार, उनके लिए इंडिया, या जब तिब्बतन लोग इंडिया आते तो उनके लिए इंडिया कुछ और ही था यार, कि इंडिया से बढ़ के कोई सिविलाइजेशन था ही नहीं।
हम्म। ओके, भी स्विच कर देते हैं, सहारा डेजर्ट के बारे में पूछना आपको। सहारा डेजर्ट के बारे में कुछ बताइए जो आपको सिर्फ वहाँ जाने के बाद पता चला या डेजर्ट को एक्सपीरियंस करने के बाद पता चला।
यार मैं अपनी साइकिलिंग एक्सपीडिशन के बारे में बताऊँ, थोड़ा उससे कनेक्टेड है।
श्योर श्योर। अब अब इंट्रोडक्शन दीजिए, कॉन्टेक्स्ट दीजिए थोड़ा कि आप ये साइकिलिंग एक्सपीडिशन है क्या।
अच्छा, तो मैं अभी एक एक्सपीडिशन पे हूँ जिसमें मेरा प्लान है कि to cycle every continent and to climb highest peak on every continent and to touch the lowest latitude of land mass.
hmm.
Lowest latitude मतलब जिसके नीचे धरती के, जिसके नीचे केवल अंटार्कटिका है।
Lowest?
तो ऐसे तीन जगह हैं, एक तो न्यूजीलैंड में है ब्लफ, इनवर कारगिल से थोड़ा नीचे, दूसरा केप अलागुलास है साउथ अफ्रीका में, और तीसरा उशुआया है अर्जेंटीना में।
ओके।
तो ये लोएस्ट लैटिट्यूड है, इसके नीचे केवल अंटार्कटिका है, कुछ नहीं है। तो बहुत सारे लोगों ने साइकिलिंग राउंड द वर्ल्ड करा है, बहुत सारे लोगों ने सेवन समिट्स करी, पर किसी ने साइकिल से पूरा कॉन्टिनेंट साइकिल नहीं, वो नहीं किया है, और साथ के साथ सेवन समिट करी आज तक किसी ने दुनिया में नहीं किया है। तो I am the first guy है, पर ठीक है, इज्जत नहीं है।
<laughs> इस Podcast के बाद चीजें चेंज होंगी।
<laughs> तो I started off from New Zealand.
ओके, बताइए सर।
ये भी वही फ्रस्ट्रेशन के चलते आया था ये आइडिया ना, कि मैं कब बताया था ना मेरे पैसे ख़त्म हो गए थे और
आपको इसकी फंडिंग कहाँ से मिल रही है?
कहीं नहीं है, मैंने अपना घर बेचा, अपनी गाड़ियाँ बेची, तो मेरे पास अभी कुछ नहीं है, ना मेरे पास घर है, ना मेरे पास कोई गाड़ी है, कुछ भी नहीं है।
आपने कुछ फंडिंग के लिंक बनाए, इंटरनेट लिंक बनाए?
यार ऐसा हुआ ना, कहानी क्या थी कि जब मैं पैसे ख़त्म हो गए थे मेरे, वो जो अपनी रोमांटिक ज़िंदगी बिता रहा था ना, लाइटिंग हिमालयाज, गाड़ी खरीदी, कैंपर वैन बनाया, रोमांटिक आइडियाज़ तो बहुत थे पर कुछ नहीं चला, तो पैसे सारे ख़त्म हो गए मेरे जो सेविंग्स थी। फिर मैं सोचा नौकरी करनी पड़ेगी, नौकरी करने यहाँ आया तो यहाँ तो तीन महीने मेरे पंगे हो गए, क्योंकि चलने ही नहीं दिया यार, मतलब ऐसे रन ऑफ द मिल काम मैं कर नहीं सकता।
किस इंडस्ट्री में ट्राई किया?
वही सिक्योरिटी वैक्योरिटी टाइप में यार, बहुत मतलब मैं ठीक है, मैं ना मैं इस तरीके का बंदा था ना वो लोग इस तरीके के थे कि वो, क्योंकि डायनेमिज्म नहीं है ना सिक्योरिटी इंडस्ट्री में, क्या है आपको बैठो रोज़ वही सेम काम करो, वो अपने बूते का था नहीं ज़्यादा।
खैर एनीवेज, तो तब मैंने
मैं आपको एक हटके बात बताऊं, आप बहुत तगड़े कंटेंट क्रिएटर बनोगे।
हाँ, अरे वाह यार शाबाश।
<laughs> नहीं seriously, maybe maybe in one two years time शायद हम आपके साथ कुछ डॉक्यूमेंट्री बना दें।
<laughs> हाँ नहीं तो क्या, हाँ तो मैं बहुत फ्रस्ट्रेटेड था तब। और ना ये 2017 की बात है, या दो हज़ार, हाँ दो हज़ार सोलह सत्रह की बात है।
ये कब की बात है? ओके।
तो फिर फ्रस्ट्रेशन चल रहा था, बहुत पंगे हो गए दुनिया भर के सारे जितने भी मेरे बॉसेस वगैरह थे सबसे मेरे पंगे, क्योंकि यार हमने फौज में किसी की नहीं सुनी, साला बाहर आके थोड़ी तुम चंदुओं की सुनूंगा यार मैं, कि यार जो कुछ भी था। तो एज लक वुड हैबिट ना, कहीं से मेरे को एक अगेन बहुत नॉन फिक्शन के इंडिया के जो सबसे बड़े कंटेंट क्रिएटर हैं, अब मैं नाम नहीं लूँगा, I don't know whether they want to be named और नॉट, तो उनका ऊपर वो बहुत बड़े बड़े, मतलब मैं इसकी बात बताऊँगा तो you will be knowing him maybe. तो उनका, उन्हों-, उन्होंने कहीं से मेरे को कॉन्टैक्ट किया कि यार we want to make a series Nat Geo के लिए, और जैसे ये मैन वर्सेस वाइल्ड टाइप है ना, ऐसा इंडिया का एक्सट्रीम इंडिया करके उन्होंने कुछ प्लान बनाया था कि, तो उनको they were looking for someone as a lead anchor, तो उनको यार अपन सारी प्रोफाइल फिट करते थे, special forces, माउंटेनियर, ये और वो, हैंडसम तो मैं हूँ ही। <laughs> तो, तो उन्होंने बोला कि यार will you be interested? मैंने बोला यार नथिंग लाइक इट, बिल्कुल हंड्रेड परसेंट इंटरेस्टेड। <clears throat> तो काफ़ी सारे एपिसोड एपिसोड डिस्कस हो गए कि अंडमान में जाएंगे, ये करेंगे, छत्तीसगढ़ के ट्राइबल्स, ये सारा कच्छ वगैरह। तो थोड़ा सा ही टाइम था, कुछ उन्होंने वीडियो मेरे शूट वगैरह टाइप्स में बोला कि एक बना के भेज देना, देखते हैं। तो ऐसे करके काफ़ी डिस्कशन एडवांस स्टेज में पहुंच गया। और जब कॉन्ट्रैक्ट वॉन्ट्रैक्ट साइन होना था ना, तो उसके पहले, और हम तो यार सेवन्थ हेवन पे कि यार ये तो यार अमेजिंग ब्रेक है, कहाँ ये झंडूगिरी की नौकरी कर रहे थे, अब यहाँ से साला सीधे नेट जियो के लिए सीरीज़, दस बारह एपिसोड थे उसके। पर साले as luck would have it, वो साला उन्होंने एशिया पैसिफिक का पूरा स्टाफ चेंज कर दिया नेट जियो का, और जो नया प्रेसिडेंट आया उसने ही शेल्ड दिस प्रोग्राम। तो यार वो आसमान से टपके, हम तो खजूर पे भी नहीं अटके, साला बैक टू मदर अर्थ को कुछ करने को था नहीं। पर तब तक तो वो छोड़ने का प्लान बन ही चुका था, और तब मैंने सोचा यार अब कुछ और करना पड़ेगा अपने। दूसरा ये प्लान मेरे दिमाग में था कि यार साइकिलिंग करनी, करना है, वो करना है, पर साला होए कैसे? सबसे बड़ा क्वेश्चन तो ये है ना, करेज आप वो सब कर लोगे, पैसा कहाँ से जुटाओगे? बहुत अमेजिंग ब्रोशर ब्रोशर बनाया मैंने, मैंने सबको भेजा जितने बड़े इंडस्ट्री में, रतन टाटा, आनंद महिंद्रा, नंदन नीलेकणी, नारायण मूर्ति, अक्षय कुमार, संभाल सलमान खान, शाहरुख खान, क्रिकेटर्स क्रिकेटर्स, किसी को नहीं छोड़ा मैंने। और ब्रोशर बहुत अच्छा था, एक बहुत प्रोफेशनल बंदे ने बनाया था, बहुत अच्छा ब्रोशर था। मैंने सोचा यार वाह गजब, ये साला इंडियन आज तक ऐसा काम, मतलब ऐसा आज की दुनिया में मेरे को ये लगता है कि ऐसा कुछ करना जो दुनिया में किसी ने नहीं किया बहुत मुश्किल है, क्योंकि सबने सब कुछ कर रखा है। ऐसा ओरिजिनल आइडिया लाना कि, कि आप दुनिया में अकेले हो, और ये एक ऐसा आइडिया है कि दुनिया में आज तक किसी ने नहीं किया यार ये। तो मेरे को लगा यार बस ब्रोशर गजब, ये कहानी गजब, इंडियन special forces, यहाँ तो लाइन लग जानी चाहिए। साला अपन को अठन्नी भी नहीं मिली कहीं से।
I don't blame them, ठीक है, हम हिंदुस्तानी हवाबाजी करते हैं, पर हमारा ऐसा कुछ वो है नहीं ना। हमारे वर्ल्ड रिकॉर्ड ऐसे होते हैं कि बॉल को कितनी बार टप्पे मारे, सुई में कितनी बार धागा डाला, नथिंग अगेंस्ट इट कि ठीक है हमारा है ही ऐसा बैकग्राउंड, हम क्या करेंगे, हमको कुछ फंडिंग तो मिलती नहीं है ना, हम कुछ बड़ा सोचे तो हमें कुछ होता नहीं है, और हमारा नहीं है प्रेसिडेंस नहीं है ऐसा करने का।
शायद इस एपिसोड के बाद मिल जाए।
माशा ज़बरदस्त। हाँ
हम्म। पर एक मिनट, फंडिंग मिली है अब?
नहीं,
You are still searching.
अभी तो मैं सर्च भी नहीं कर रहा क्योंकि मुझे कुछ अच्छे लोग मिले तो, पर फिर मैंने फिर अपना I sold off my house, क्योंकि वही एक था, और वो ख़रीदा भी मैंने तब था जब मैंने फ़ौज छोड़ दी थी। मेरे पास तो जितने मैं सोच रहा था बिकेगा उससे आधे में बिका, पर मेरे पास कुछ ऑप्शन ही नहीं था। मेरे पास एक्सयूवी थी, होंडा सिटी थी, मैंने वो भी बेच दी। तो अभी अपन बिल्कुल टोटल है, साइकिल पे घूमते हैं। खैर एनीवेज, क्योंकि यार अब प्रॉब्लम ये ना, पैशन मेरा है, तो what are you putting on the table, तुम दूसरों को कैसे कन्विंस करोगे कि तुम जब तक,
आप आप सोशल मीडिया पे तो हो ना अभी?
यार मैं उस पर भी नहीं था।
अब हो?
हाँ अभी मैं Instagram पे हूँ।
ओके।
हम्म, वो भी लॉकडाउन के कारण मेरी बीवी ने बोला यार कुछ कर लिया कर तू ऐसा टाइम वेस्ट करता रहता है, तो मैंने Instagram अकाउंट शुरू किया।
तो मैं बस लिसनर से ये कहना चाहूँगा कि हम एटलीस्ट इंस्टा आईडी लिंक कर देंगे नीचे। अगर आपको इस पर्पस का एक हिस्सा बनना है प्लीज़ गेट इन टच, उतना तो कह दूंगा।
ऑलराइट, ग्रेट।
ओके, हम्म, अभी बताइए।
हाँ तो फिर आ, मतलब ये मेरे को ये चैलेंज इतना फिजिकली और मेंटली नहीं है मेरे लिए चैलेंज, जो लोगों को लगता है कि यार जैसे मैं पूरा मैन पैक, मेरी कोई सपोर्ट व्हीकल नहीं, कुछ नहीं है, सब कुछ सामान मेरा साइकिल के ऊपर है, मेरा टेंट, खाना पीना, राशन, लैपटॉप, कैमरा सब मेरे साइकिल पे रहता है। मेरी साइकिल का वजन ही केवल सत्तर किलो है सब मिला के। हर दिन मैं टेंट लगाता हूँ, अपना खाना बनाता हूँ, सब कुछ करता हूँ, तो मेरे को इस तरीके की ज़िंदगी अच्छी लगती है, उसमें मेरे लिए कोई चैलेंज नहीं है।
तो आपकी ये जर्नी स्टार्ट हुई है साइकिलिंग?
Yeah so in 2007 I started off from New Zealand, क्योंकि वो lowest point was in New Zealand, so I started off from Christchurch and then I cycled, I circumnavigated the entire South Island.
Okay.
Then from there I went to Australia, cycled all the way from Sydney to Perth, climbed Mount Kosciuszko जो वहाँ की हाईएस्ट पीक है। Then I cycle, पहले मेरा प्लान था राउंड द वर्ल्ड साइकिल करने का, पर फिर then I went to Indonesia, Malaysia, Thailand, then Chennai to Mumbai I cycle. So it was about twelve thousand kilometres.
<laughs> क्या क्या दिखता है इन adventures पे?
यार मेरे लिए ना, ये मेरे लिए वे ऑफ लाइफ है। तो अब जैसे वही बात स्पिरिचुअलिटी से यहाँ पे आती है, तो मेरे लिए ये वो ज़िंदगी है, क्योंकि मेरे को लोगों को अकेले, और लोगों ने बहुत पूछा यार अकेलेपन से डर नहीं लगता, बोर हो जाते हो, ये हो जाता हो। मैं नहीं बोर होता यार, every day is beautiful for me, that solace, the solitude of every day is great for me.
तो मैंने तो कई सारी, हम लोग इतने दब के रह जाते हैं ना यार अपनी कमिटमेंट्स में रोज़ की ज़िंदगी में कि यार हम अपने आप को ही नहीं जान पाते यार हम क्या करना चाहते हैं कुछ। जब तक हम थोड़े से बड़े होते हैं तब तक हज़ार कमिटमेंट हमारे साथ बंध जाती हैं, फिर हम नहीं फ्री कर पाते अपने आप को। मतलब हम दुनिया भर को जानते हैं पर हम अपने आप को नहीं जानते हैं, हमको अठन्नी नहीं पता अपने बारे में।
हम्म।
हम एक घंटा अकेले एक बंद कमरे में नहीं रह सकते, पता नहीं क्या इनसे वो ऑफ कोर्स हैं, क्योंकि हमने कभी एफर्ट ही नहीं लगाया अपने आप को जानने का या शांत रहने का या कुछ और डायमेंशंस एक्सप्लोर करने के लिए।
So what I find weird here is कि आपको इन सारे adventures में ज़्यादा जानवर नहीं दिखे हैं। I don't understand, और वो भी wild animals, डेंजरस एनिमल्स नहीं दिखे।
यार ऐसा है देखो, न्यूजीलैंड में तो बहुत एक आइसोलेटेड आइलैंड है, तो वहाँ पे कोई वाइल्ड लाइफ नहीं है, वहाँ कोई स्पाइडर्स नहीं है, कोई हिरण नहीं है वहाँ पे, क्योंकि इतना दूर वो जब वो पेंजिया टूटा और जब ये वो इतने अलग चले गए कि वहाँ पे कुछ भी वाइल्ड लाइफ नहीं। वहाँ पे केवल पॉसम्स हैं जो ब्रिटिशर्स ने फर के लिए इंट्रोड्यूस करे थे, and now they have become a pest, they are. तो वहाँ New Zealand is, I mean one must, if someone can, one must go to New Zealand की जो प्रिस्टीन ब्यूटी होती है, मतलब जो नेचर का वो अमेजिंग है। मतलब इंडियन हिमालयाज आर अमेजिंग, पर वो जो लेक्स हैं वहाँ पे भरी पड़ी हैं लेक्स, और वहाँ पे कोई डर नहीं है आपको सोने में ना, क्योंकि कोई सांप नहीं आ रहा, कोई बिच्छू नहीं आ रहा, कोई चींटी नहीं आ रही, कुछ भी नहीं आ रहा वहाँ पे।
सांप बिच्छू दिखे हैं आपको एटलीस्ट?
बहुत सारे ऑस्ट्रेलिया, ऑस्ट्रेलिया मतलब वो सब ऑस्ट्रेलिया में बहुत दिखा है मेरे को।
ओके, डेंजरस, सबसे डेंजरस एनिमल क्या था ऑस्ट्रेलिया?
हाँ यार ऑस्ट्रेलिया में देख, Australia has the most poisonous snakes, even more poisonous than what what is there in Africa, most poisonous spiders. और फिर वहाँ पे ऐसे वो नहीं है जंगली जानवर, वो जो कार्निवोर जो होते हैं ना वो नहीं है वहाँ पे। पर वहाँ पे एक वॉम्बेट करके होता है जो मेरे को नहीं पता था, वो वहीं वहीं जाके पता चला, साला भालू का छोटा भाई है, बहुत हरामी है साला, केवल वेजिटेरियन है, पर वो भुसंडी बाबा ने बिल्कुल stockily build, immense amount of strength, साला कहीं भी घुस जाएगा खा लेगा।
हाँ
मतलब मेरे को ऑस्ट्रेलिया में एक बंदा मिला था, वो साला वो रात को सो रहा था और उसकी कार रात को हिलने लगी, तो पता चला भाई वो वॉम्बेट उसके अंदर घुस गए थे, उसको कुछ खुजली हो रही थी तो ऐसे हिल रहा था और उसकी पूरी कार ऐसे शेक हो रही थी। मतलब वो इतना वो होता है पावरफुल।
हाँ हाँ हाँ। आपको दिखा है कभी?
वॉम्बेट मेरे को मरा हुआ दिखा थैंकफुली रोड के किनारे।
हाँ, मतलब ह्यूमंस को भी अटैक कर सकते हैं
वो जनरली नहीं अटैक करते, वो खाने को अटैक करते हैं। So if you are camping और अगर आपने खाना ऐसा छोड़ दिया then it is a very dangerous thing. जो पॉसम होते हैं यार, वो एक बंदा मेरे को Cyclist मिला था, पॉसम उसका साला हैंडल बार का फोम खा गया, उसके ग्लव्स खा गया, उसके पैनियर खा गया, तो वो बहुत। बट ऑस्ट्रेलिया इज़ यार one of the most beautiful countries if you love solitude, if you love nature.
कि लोग भी कम है वहाँ।
यार लोग भी कम है, और जब मैं ऑस्ट्रेलिया जा रहा था ना तो लोगों ने मेरे को बड़ा डराया यार, ऑस्ट्रेलियंस आर रेसिस्ट, साले ये हैं वो हैं।
हाँ
तभी थोड़े टाइम पहले वहाँ सिडनी में दंगे हुए थे, between Lebanese and Australians और वो सारा। बट यार I am telling you, one of the most wonderful people that I have met are Australians.
जितना मैं समझा हूँ ऑस्ट्रेलियंस के बारे में, वो कॉन्वर्सेशन को अप्रिशिएट करते हैं। अगर आप उनसे बात करोगे वो नॉर्मल रहते हैं।
वो यार बहुत बहुत कूल और बहुत चिल हैं। मतलब मेलबर्न जब तक मैं पहुंचा, मेरे को न्यूजीलैंड से मेलबर्न के एड्रेस मिलने शुरू हो गए थे।
हम्म।
अगर मैं मेलबर्न में एक हफ्ते एक महीने रुकता तो मैं हर दिन घर बदल सकता था। और हम जैसे हम बोलते हैं अतिथि देवो भव, यार हम कितने लोगों से रोड पे रुक के बात करते हैं, किस अनजाने को हम अपने घर में लेकर आएंगे।
हम्म।
ये मैं बता रहा हूँ, मैं इतने ऑस्ट्रेलियंस के घर में रहा हूँ ना, इतने लोगों ने मेरे को राह चलते रुक के पूछा, and they are they are fucking outdoorsy people यार, वो जोश जोश टाइप है, पर वो रुक के अप्रिशिएट करते थे कि यार कोई बंदा, क्योंकि वो खुद ऐसा काम नहीं कर रहे हैं कि कोई रुक के, वो भी कोई इंडियन कर रहा है।
हम्म।
अब सबसे बड़ा सवाल ये है कि मैं क्यों कर रहा हूँ ये, किस लिए मैं ये डिसाइड कर रहा हूँ कि ये बहुत एक, क्योंकि now I am at a stage की जो ऑलमोस्ट एक लास्ट स्टेज है टू मेक मनी, है ना, to save for the future, to have some bank balance. <laughs> यार मेरे पास तो जो था मैंने वो भी बेच दिया, अभी मेरे पास कुछ भी नहीं है। मैंने sold off my house, I had six lakh rupees in my account यार, at the prime of my life. और उसके बाद ही जो मैंने घर बेचा, जो अपनी गाड़ियाँ बेची, उससे मैं ये काम कर रहा हूँ, और ना मैं नौकरी करने का इरादा रखता हूँ कोई।
I don't think it's the prime of your life. I think the prime is coming.
नहीं, प्रोफेशनली जो जनरली एक्सेप्टेड नॉर्म है, है ना, कि सोसाइटी में कि यार तीस चालीस पचास साल तक आप कमाओ, पैसे वो करो, उसके बाद आप आ, वो सारी कुछ चीज़ें करो। तो मैं बचपन से ही ना ये जब स्वामी विवेकानंद से एक स्वामी विवेकानंद की किताब है इंस्पायर्ड टॉक्स, जो आजकल आउट ऑफ प्रिंट है, क्योंकि कोई उसको पढ़ ले तो स्वामी जी की तो, विवेकानंद जी की तो लिंचिंग हो जाती है जिस तरीके की बातें स्वामी जी ने करी थी, हिंदू धर्म के जो आडंबर और ढोंग चल रहा है धर्म के नाम पे, वो सारी चीज़ें, बहुत ही ब्लेटेंट थे यार, बहुत मिलिटेंट थे अपनी सोच में और बहुत ऑनेस्ट थे। तो बहुत उनका जब टूर चल रहा था इंग्लैंड और America, he was dead tired and he just wanted to take a break. तो उनके कुछ डिसाइपल्स थे, तो था, एक थाउजेंड आइलैंड पार्क वो है, वो जो ऊपर जो ग्रेट लेक्स है ना, उसमें एक जगह है, तो वहाँ पे जाके वो रहे और वहाँ पे उनके चुनिंदा डिसाइपल्स गए थे, करीब दस बारह डिसाइपल्स थे। तो वहाँ पे जो उन्होंने बोला, वो एक लेडी ने ना लॉन्ग हैंड में ही लिखा था, और मतलब ऑटोबायोग्राफी ऑफ अ योगी, और अगर किसी के पास वो इंस्पायर्ड टॉक्स है, I don't think कि कुछ और ज़िंदगी में किताब चाहिए, किताबें भी एक अलग माया है, तो वो बहुत ज्ञान है उसमें और बहुत ही प्योर ज्ञान है।
Hmm.
तो उसमें उन्होंने वो लिखा था कि जो वेदांत की एक फिलॉसफी है नेति नेति, बहुत सिंपल, उसका ट्रांसलेशन है not this not this. So if you want to come, if you want to find the truth, just keep on negating कि यह नहीं, यह नहीं, यह सत्य नहीं है, लॉजिक के साथ। तो you will finally when you negate everything, जब सब मना क-, कम करते जाओगे, you will reach a stage जहाँ पे तुम और नगेशन नहीं कर पाओगे किसी भी चीज़ का, and that will be the truth for you.
Hmm.
क्योंकि आपसे इंटेलिजेंट कोई और होगा तो शायद उसको और भी चीज़ें नगेट करेगा।
तो जब मैंने अपनी ज़िंदगी में सोचा कि यार मेरे को क्या करना है, पैसों के लिए मेरे को काम नहीं करना तो नौकरियां हट गई, पैशन के लिए काम करना है, ठीक है करना है, ज़िंदगी में शादी करनी, प्यार हुआ किसी से, हाँ करनी है, करी, बच्चे पैदा करने क्वेश्चन था, ज़रूरत नहीं है, नहीं करे, ठीक है। तो फिर ऐसी जब मैं नगेट करता गया करता गया करता गया तो मैं क्या करना चाहता था, मतलब एक जो सॉलिड जो अल्टीमेटली चीज़ बची थी वो केवल ये चीज़ थी कि एक स्पिरिचुअल क्वेस्ट है और दूसरा ट्रैवल। ट्रैवल हमारे लिए यार योगियों के लिए ना वो रियलाइजेशन का एक रास्ता है, क्योंकि जब आप ट्रैवल करते हो तो सारे सारी चर्निंग होती है। जब आप सबसे दूर हो तो सब यू स्टार्ट क्वेश्चनिंग, जब आप हार्डशिप से गुजरते हो तो आपको पता चलता है आपके अंदर कितनी दम है, आपको अपनी वीकनेस पता चलती है। अब वो चीज़ ख़त्म होगी। बद्रीनाथ केदारनाथ इतने पहाड़ों में वो किस लिए हैं यार, वो मेरे को अभी तक याद है जोशीमठ में पोस्टेड था और मैं बस से जा रहा था वापस अपनी लोकेशन में, और एक साधु जा रहे थे नीचे रोड से, मैंने ऐसे देखा यार अपनी ज़िंदगी में मस्त, नंगे पैर, केवल नीचे धोती पहनी हुई है, ऊपर एक वो भगवा का अपना कपड़ा डाल रखा है, पोटली डली और मस्त खुशी यार, उनके चेहरे पे जो खुशी थी ना, I have still not forgotten it is, it was in somewhere in 99। मेरे को लगा यार ये अलग लेवल की ज़िंदगी है। तो ऐसे नेति नेति पे कर कुरा के ना मैं इस पे पहुंचा हूँ कि यार मेरे को क्या करना है। And one has to be pure with one's intent ना।
हम्म।
मैं कोई पब्लिसिटी के लिए कुछ नहीं है, मेरे को तो यार कोई जानता है न्यूजीलैंड से शुरू किया, मैं इतना सारा कुछ कर लिया, चल रहा है फेसबुक पे कभी कोई Instagram पे अभी मैं मर मर के पोस्ट डालता हूँ, मैं ऐसी पोस्ट नहीं डालता हूँ, मैं बहुत लिखता हूँ, मैं पोस्ट के साथ मैं चाहता हूँ कि यार जो मेरे एक्सपीरियंसेस हैं वो मैं लोगों को बताऊँ।
हम्म। आई थिंक बहुत लोग अभी आपको फॉलो करना स्टार्ट करेंगे इन दोनों एपिसोड्स के बाद।
Good for them.
<laughs> मेजर साहब, आपके साथ एक और एपिसोड रिकॉर्ड करना है इसके बाद, तो इसलिए I am ending this particular episode very abruptly, I know, but मैं ये डेफिनेटली कहना चाहूँगा कि थैंक यू कि इतने सारे पर्सपेक्टिव शेयर करने के लिए। एक पॉडकास्टर के लिए जॉय यही होता है कि I have definitely not lived your life, पर मेरे को आपकी लाइफ की एक मूवी दिख गई है इस Podcast में हल्के से। एंड आपका जो पहला एपिसोड था, आर्मी का एपिसोड, उसमें आपकी एक तरह की पर्सनालिटी दिख गई थी, यहाँ आपका जो इनर चाइल्ड है वो दिख गया हमें। तो and I am sure audience feels the same.
Oh, thank you.
और आपके साथ बहुत सारे Podcast और भी रिकॉर्ड करें because I feel you have that much experience और आपने इतने सारे चीज़ें देखी हैं, इतनी सारी चीज़ों को एक्सपीरियंस किया, तो आपके अंदर और 20 Podcast है sir.
Hmm. <laughs> Thank you भाई, thank you.
And I would like to end by saying कि the world of content needs you.
Oh वाह, थैंक यू यार। <laughs>
हाँ, शायद ये बायस्ड ओपिनियन क्योंकि मैं कंटेंट क्रिएटर हूँ, पर मैं ये भी जानता हूँ कि कंटेंट की दुनिया कहाँ जा रही है।
हम्म।
लॉन्ग फॉर्म कंटेंट की ज़रूरत है, डॉक्यूमेंट्रीज की ज़रूरत है, स्पेशली इंडियन पर्सपेक्टिव्स की ज़रूरत है इंटरनेशनल स्टेज पे।
हम्म।
तो uh, I I I hope and pray to God कि uh, क्या वर्ड है वो जब when things come together,
क्या कायनात काम करना शुरू करती है ऐसा कुछ ना शायद।
हाँ हाँ एक वर्ड होता है इंग्लिश में, आई फॉरगॉट, पर जो भी providence should be at play और we need to see more content of you.
<laughs> हम्म।
और ये जो आपकी जर्नी है वर्ल्ड वाइड ट्रैवलिंग की जर्नी, ये भी डॉक्यूमेंट होनी चाहिए।
Oh, thank you.
आई होप कि this podcast is one step in that direction at least sir.
Hmm.
Major साहब, thank you,
That's so. Thank you very much. Yeah. Thank you for calling me over. It was a real pleasure talking to you. Thank you.
thank you sir. अभी थर्ड एपिसोड रिकॉर्ड करते हैं, द येटी स्पेशल। तो दोस्तों ये था Major Sushant Singh के साथ हमारा दूसरा एपिसोड, पर ये शूटिंग एक ट्रिलॉजी शूटिंग थी, यानी कि एक तीसरा एपिसोड बाकी है। अगर आपको ये एपिसोड अच्छा लगा, आई प्रॉमिस यू आपको अगला एपिसोड भी बहुत बढ़िया लगेगा। नीचे हम लिंक कर देंगे मेजर सुशांत का पहला एपिसोड और हमारे बाकी के जितने भी आर्मी एपिसोड्स हैं, hindi वाले आर्मी एपिसोड्स, प्लीज़ उन्हें जाके सुनिए। बहुत कुछ सीखोगे आप मिलिट्री के बारे में, लाइफ के बारे में और वीरता के बारे में। special forces वेटरन्स के साथ ऐसे कॉन्वर्सेशंस मेरे फेवरेट होते हैं एंड आई होप कि आपने भी इस कॉन्वर्सेशन को बहुत ही ज़्यादा एंजॉय किया हो। इस Podcast की ग्रोथ होगी आपके शेयर्स की वजह से। इन Podcast को व्हाट्सएप पर जितना हो सके शेयर कीजिए और trs hindi की फैमिली की साइज बढ़ाइए। Lots of love to you all. jai hind.